Welcome to Fantasy Council football. अब आ चुके हैं सेमीफाइनल्स की तरफ। दूसरा सेमीफाइनल होने वाला है जो कि खेला जाएगा France vs Morocco के बीच में। और morocco एक इतना बड़ा अपसेट करके आ रहा है पोर्टुगल जैसी टीम, यानी सही सुना आपने, क्रिस्टियानो रोनाल्डो को हराकर morocco पहुंच चुका है सेमीफाइनल में। और इसका मुकाबला होगा काइलियन एम्बापे की france से। तो मेरे लिए पर्सनली एक सेटबैक था कि क्रिस्टियानो रोनाल्डो बाहर हो गया। हम सबका Football फैंस का एक आ, सपना था कि एटलीस्ट एक लास्ट टाइम हम मेसी वर्सेस रोनाल्डो देख लें, और अगर वर्ल्ड कप फाइनल जैसे स्टेज पे होता तो व्यूअरशिप के सारे रिकॉर्ड टूट जाते और सारे फैंस पागल हो जाते। बट वो नहीं हो पाया किसी रीज़न की वजह से, क्योंकि morocco ने हरा दिया है एक ज़ीरो से पोर्टुगल को। एंड नजेरी ने उसमें मैच में गोल करा था, तो मैच अच्छा गया था हमारा। तो अब करेंगे शुरुआत अगले मैच की, यानी इस वाले मैच की। चलो करते हैं शुरू। वीडियो आपके लिए क्या क्या रहेगा? वीडियो आपके लिए पूरी रहेगी स्मॉल लीग की टीम, कौन रहेंगे ग्रैंड लीग के की प्लेयर्स, कैप्टन और वाइस कैप्टन जो आपको ग्रैंड लीग जिताने में करेंगे मदद, और साथ ही साथ आपको रहेंगे फ्री गिव अवेज। तो मस्त पूरी वीडियो देखो और मज़े लो। क्या कर रहे हो, मज़े लो यार। करते हैं वीडियो शुरू। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, लाइक कमेंट्स दुनिया भर की जो करना है सब कुछ कर दो। अब जरा सबसे पहले बात करते हैं playing 11, कौन सा प्लेयर किस पोजीशन पे खेलेगा, क्या माइंडसेट से उतरेगा पोर्टु france और किस माइंडसेट से उतरेगा morocco. सबसे पहले बात करते हैं france की। france किस माइंडसेट से उतरने वाला है? france की माइंडसेट हमेशा अटैकिंग माइंडसेट रहती है और इस मैच में भी कुछ हमें france अटैकिंग खेलता हुआ नजर आने वाला है। फॉरवर्ड में आपको कौन कौन नजर आएगा? फॉरवर्ड में आपको नजर आएगा, फॉरवर्ड में नजर आएंगे आपको हमारे तगड़े तगड़े प्लेयर्स। पहला एंटोनी ग्रीजमैन आपको नजर आने वाला है, यानी जो यहाँ पे खेलेंगे, काइलियन एम्बापे और ओलिवियर जिरूड। ओलिवियर जिरूड और साथ ओलिवियर जिरूड france का हाईएस्ट गोल स्कोरर हो चुका है, तो इस टाइम सबसे गो, ज़्यादा गोल स्कोरर france के लिए इसने करे हैं वो है ओलिवियर जिरूड। और काइलियन एम्बापे जिस फॉर्म में बंदा चल रहा है, चार पांच गोल, यानी पांच गोल ये इस वर्ल्ड कप में मार चुका है, चार गोल मार चुका है ओलिवियर जिरूड। तो ये दोनों गोल्डन बूट की रेस में बने हुए हैं। अगर ये मैच जीतता है france, इसके चांसेस तो हैं, बट morocco जिस हिसाब से खेल रहा है कुछ कह सकते। अगर ये मैच france जीतता है तो इस बात का कंफर्म है कि गोल्डन बूट में काइलियन एम्बापे या ओलिवियर जिरूड का नाम टॉप पे आ जाएगा, क्योंकि इन दोनों के गोल करने के चांसेस सबसे ज़्यादा रहेंगे इस मैच में भी। और साथ ही रहेगा एंटोनी ग्रीजमैन। ग्रीजमैन भी अच्छा खेल रहा है, एक असिस्ट कर चुका है इस वर्ल्ड कप में। इसका अपना स्कोर शीट पे इसने अब तक नाम नहीं दर्ज कराया, बट चाहेगा एटलीस्ट एक गोल तो मार दे यार इतने बड़े टूर्नामेंट में, तो अच्छा है ना। अब जरा बात करते हैं मिडफील्ड में आपको कौन कौन नजर आने वाला है।
पिछले मैच में इसने गोल किया था, वो नजर आएगा हमें यहाँ पे भी। अच्छे मनी पिछले मैच में इस बंदे ने गोल करा था, बहुत तगड़ा गोल मारा था, डी के बाहर से गोल मारा था, ये लगभग यहाँ से और सीधा गोल, बड़ा तगड़ा गोल था वाला। रैबियट इस वर्ल्ड कप में ये भी एक गोल कर चुका है और डेम्बेले ये भी एक गोल कर चुका है। तो ऑलमोस्ट फ्रांस की जो टॉप सिक्स है उसमें से पांच गोल कर चुके हैं और एक असिस्ट, तो मतलब टॉप सिक्स ने फॉरवर्ड और मिडफील्ड में गोल भी करें और असिस्ट भी करें। तो इस टाइम फॉर्म में फॉर्म में जब भी तो फ्रांस सेमीफाइनल तक पहुंच गया है बहुत आराम से, ज़्यादा दिक्कत का सामना नहीं किया, थोड़ा बहुत दिक्कत का सामना हुआ था पिछले मैच में सेमीफाइनल में इंग्लैंड के खिलाफ। अगर हैरी केन पेनल्टी मिस नहीं करता तो हमें कुछ भी देखने को मिल सकता था, बस हैरी केन पेनल्टी मिस कर जाता है और फ्रांस आराम से सेमीफाइनल में पहुंच जाता है। अब जरा बात करें हमको डिफेंसिंग ड्यूटीज फ्रांस के लिए निभाता हुआ कौन कौन नजर आने वाला है। सबसे आगे रहेगा वराने, साथ ही रहेगा कोंडे, ओपमेकानो और हर्नांडिस। ओपमेकानो और हर्नांडिस ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है हमारे लिए। डिफेंसिंग ड्यूटीज़ की अगर हम बात करेंगे फ्रांस की, तो इन दोनों प्लेयर्स को आप अपनी खासी नज़र रखना और अपनी टीम में ज़रूर इनको ट्राई करना। ग्रैंड लीग की मैंने बात करी है और इनका गोलची है ह्यूगो लोरिस। अब ज़रा बात कर लेते हैं इस टीम की, इस वर्ल्ड कप की डार्क हॉर्स के बारे में। morocco, morocco किस माइंडसेट से उतरता है? morocco ज़्यादा खेलता है डिफेंस पे, एक आध गोल ठोकता है, उसके बाद इनका डिफेंस बहुत तगड़ा, मतलब इस वर्ल्ड कप में अब तक का बेस्ट डिफेंस जो मुझे लगा है, जो है भी वो है morocco का, और उसी डिफेंस के बलबूते morocco पहुंच गया है सेमीफाइनल में। तो बहुत बड़ी बात है morocco जैसी छोटी टीम के लिए इतनी बड़ी स्टेज पर आके बड़े बड़े टीमों को बीट करना। बेल्जियम, स्पेन, पोर्टुगल ये सब जाइंट्स हैं फुटबॉल के, और इन सबको हराने के बाद morocco पहुंच गया है सेमीफाइनल में। तो क्या एक और यूरोपियन जाइंट को ख़त्म करके पहुंच जाएगा फाइनल में? देखेंगे मैच में। अब देखते हैं इनके थोड़ा सा किस माइंडसेट से किस से उतरने वाला है, किस फॉर्मेशन से। तो फॉर्मेशन तो सबकी ऑलमोस्ट सेम ही रहेगी इस, क्योंकि अब <clears throat> अब आ चुका है सेमीफाइनल, तो चाहेंगे पहले एक अर्ली लीड ले लें, उसके बाद अगर अर्ली लीड ले लेता है morocco तो थोड़ा डिफेंस में आ जाएगा, जैसे पोर्टुगल के खिलाफ उन्होंने करा, पहले हाफ में उन्होंने एक ज़ीरो से ले ली लीड, उसके बाद पिछला सेकंड हाफ पूरा का पूरा डिफेंस में खेला इन्होंने। इनके रहेंगे वोफल एन नजेरी, इसने ही पिछले मैच में गोल मारा था और एक ज़ीरो से पोर्टुगल के खिलाफ लीड दिलाई थी। और रहेंगे हकीम जियाच, ये तीनों तगड़ी फॉर्म में भी हैं और बहुत अच्छे प्लेयर्स भी हैं, तो हमें इन तीनों को अपनी टीम में, अगर ग्रैंड लीग की बात करूं तो मैं इसको, आप हकीम जियाच को ज़रूर अपनी ग्रैंड लीग की टीम में ज़रूर ट्राई करना, किसी ना किसी कॉम्बिनेशन दो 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 तीन बार इसको ज़रूर आप ट्राई करना हकीम जियाच को।
अब ज़रा बात करते हैं मिडफील्ड में आपको कौन कौन नजर आएगा। मिडफील्ड में रहेगा अमल्ला, अमराट और रहेगा ओनाही। ओनाही बहुत तगड़ा खेल रहा है, बात करूँ मैं midfield, attacking midfield, defensive midfield और अटैकिंग यानी फॉरवर्ड तक ये बंदा जा रहा है, तो हमें इसको अपनी टीम में ज़रूर रखना है। अगर मैं बात कर रहा हूँ अपनी ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की टीम में हम इसको ज़रूर ट्राई करने वाले हैं, तो ओनाही पे हमारी रहेगी विशेष ध्यान। ओनाही, इसको नाम याद कर लो। अब ज़रा बात करूँ डिफेंसिव ड्यूटीज आपको निभाता हुआ कौन कौन नजर आएगा। morocco के बेस्ट डिफेंस है अब तक का इस वर्ल्ड कप का, और किसकी वजह से है सबसे पहले उसी की बात कर लेते हैं। अशरफ हकीमी पीएसजी का प्लेयर है ये, जिससे खेलता है नेमार, और नेमार उसकी खासी अच्छी दोस्ती है। तो डिफेंस में रहेगा हकीमी और फॉरवर्ड में उधर से रहेगा नेमार, तो बहुत तगड़ा मज़ा आएगा इन दोनों की जुगलबंदी देखने में। देखेंगे क्या रहेगा। एट्रियाट आपको नजर आएगा डिफेंस में, रोमन सेंस जो इनका कप्तान भी है और बहुत तगड़ा डिफेंडर भी है, और साथ ही रहेगा याकीब यामिक। तो ये चारों आपको नजर आएंगे इनके डिफेंस में। हो सकता है एक आध चेंजेस हमें यहाँ पे देखने को मिल जाए, क्योंकि जो पिछले मैच में बहुत सब सारे लोगों के चोटें लगी थी, तो अब देखना होगा कि वो ठीक, अगर ठीक हो गए हैं तो यही हमें playing 11 रहेगा। सपोज नहीं होते हैं तो आपको कहाँ पता चलेगा। हमारा telegram channel है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, जल्दी जाओ ज्वाइन कर लो अभी, क्योंकि टाइम वेस्ट नहीं करने का। बहुत सारी चीज़ें हैं मस्त मस्त, चैनल पे एक बार जाओ तो सही। और इनका मैन ऑफ द टूर्नामेंट जो मुझे लग रहा है morocco के लिए है उनका गोलकीपर बोनो, जो इस बंदे ने रोनाल्डो का सेव रोका था ना, वो गोल था, बट इसने रोक लिया। तो बहुत तगड़ी गोलकीपिंग करी है इस बंदे ने पूरे ही वर्ल्ड कप में, एक इसने और एक क्रोएशिया के गोलकीपर ने, इन दोनों गोलचियों ने आग लगा रखी है इस पूरे वर्ल्ड कप में। बहुत तगड़ी कीपिंग ये कर रहे हैं। अब ज़रा बात करता हूँ मैं, अगर आपको फ्री की अवेज यानी कि फ्री फ्री की चीज़ लूट में जाना है तो क्या करना है। पहले जाना अपना इंस्टाग्राम, मस्त लिखना Fantasy Counsel, और ये हमारा प्यारा सा लोगो है, और उसे कर लेना फॉलो। उसके बाद एक और काम करना पड़ेगा आपको छोटा सा, टेलीग्राम पे जाना, Fantasy Counsel प्रो लिखना, Fantasy Counsel प्रो। और ये सब करने में अगर आपके हाथों में दर्द हो गया हो, क्योंकि आप तो सब है छुई मुई, तो एक काम करना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, जल्दी जल्दी वहाँ जाके क्लिक करो, एकदम जाके हो जाओगे ज्वाइन। बहुत आसान है, बहुत ज़्यादा आसान है एक्चुअली ये तो, ये तो आप सब कर ही लोगे यार।
अच्छा पहला क्वेश्चन आ गया, बहुत आसान सा क्वेश्चन है कि काइलियन एम्बापे कितने पॉइंट्स देगा इस मैच में। पिछला मैच में एम्बापे ने गोल नहीं करा, पिछले मैच में गोल करा था टचे मनी और किसने करा था, ओलिवियर जिरूड ने। तो इस मैच का, पिछले मैच की जेब, अब एम्बापे जैसा प्लेयर अगर एक मैच में गोल नहीं करे तो उसके चांसेस हैं अगले मैच में तो वो गोल ठोक ही देगा। तो इस मैच में गोल करेगा ही करेगा एम्बापे। तो कितने पॉइंट्स देगा एम्बापे? फिर एम्बापे देगा हमें साठ, साठ देगा जो मुझे लगता है। और एक और मैं ऑप्शन देता हूँ 79। अब आपका आंसर जो भी लगे, देखो मेरे ये दोनों मैंने, मैंने बता दिए हैं, अब आपको जो भी लगे अपना मस्त तरीके से लिख देना, समझे, लिख देना। अब इनके जरा हेड टू हेड पे डाल देते हैं, किसका पलड़ा रहता है बारी और किसका रहता है कमजोर। सबको पता है पलड़ा किसका बारी है, फ्रांस का। जी हाँ बिल्कुल सही सुना। 11 मैच उन्होंने अब तक खेले आपस में और 7 में जीता है फ्रांस और एक मात्र एक जीता है morocco और 3 रहे हैं ड्रॉ। तो पूरा परफेक्ट डोमिनेंस है फ्रांस का morocco के ऊपर। और ये जो एक मैच जीता था वो जीता था 1963, अब लगा लो 37 और 22 जोड़ लेना, 57 साल पहले जीता था, तो अब 59 सॉरी। तो इतना टाइम हो गया कि जब तो हमारे माँ बाप पैदा हुए थे जब ये लोग जीते थे। अब जरा इनके पिछले हालिया मैचेस की डाल लेते नज़र, किसका मतलब कौन कैसा रहा है, कौन जीत रहा है, कौन बूम कर रहा है। सबसे पहले डालते हैं अभी 2007, अब मैच भी तो आखिरी 2007 में खेला आया नहीं, आज से 15 साल पहले मैच खेला था morocco और फ्रांस ने। 16 नवंबर 2007 वो मैच ड्रॉ रहा था 2-2 से। 2000 में मैच होता 6 जून 2000 में 5-1 से। 1999 में 1-0 से जीता था फ्रांस। 1998 में 2-2 से ड्रॉ और 1996 में 1-0 से जीता था फ्रांस। तो इन सभी मैचों को मैं रेलेवेंस नहीं मानता हूँ क्योंकि 15-15 साल आखिरी लास्ट मैच था तो उनका कोई रेलेवेंस नहीं है। बट हम करंट फॉर्म की बात करेंगे तो करंट फॉर्म में फ्रांस है, बट पोर्टुगल को अंडर सॉरी morocco को अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते भाई। मेरे मुँह पोर्टुगल चढ़ा हुआ निकलता है, हार गया ना हमारा रोनाल्डो, दुख तो होता है। अच्छा एक मस्त फन फैक्ट बताता हूँ आपको जो शायद आपने ना सुना हो या सुन भी लिया हो, नहीं सुन भी लिया हो तो कोई नहीं, दोबारा सुन लो यार, मजे, मजे की बात है। morocco ना फर्स्ट कंट्री है अफ्रीका, पूरे अफ्रीका कॉन्टिनेंट से जो world cup, FIFA world cup में सेमीफाइनल में पहुंची है। तो ये पहली कंट्री है पूरे अफ्रीका कॉन्टिनेंट के लिए, तो पूरे अफ्रीका कॉन्टिनेंट के लिए काफ़ी मैं कह सकता हूँ एक गर्व की बात है कि यह एक African nation world cup, FIFA world cup ऐसे बड़े टूर्नामेंट के पहुंच गया है सेमीफाइनल में। तो रेस्ट इज हिस्ट्री। <clears throat> तो लेट्स सी क्या होता है, ये था प्यारा सा फन फैक्ट। अब जरा डाल लेते हैं रिसेंट फॉर्म्स पे नज़र। सबसे पहले डालेंगे हम हमारी फेवरेट जो इस मैच की है फ्रांस पे।
क्वार्टर फाइनल में हराया था इंग्लैंड को दो एक से, उसमें गोल किसने किसने किया था? टचेमनी और ओलिवियर जिरूड ने। तीन एक से हराया पोलैंड को, उसमें गोल किया ओलिवियर जिरूड और काइलियन एम्बाप्पे ने, दो गोल करते उस मैच में। दो एक से हराया डेनमार्क को, उसमें गोल दोनों काइलियन एम्बाप्पे, और ट्यूनिशिया से हार गया था एक जीरो से, <clears throat> क्योंकि उस मैच में इन्होंने अपना जो playing 11 था पूरा का पूरा चेंज कर दिया था और उसी वजह से मतलब हार गया था। लास्ट में उसमें गो, गोल भी हो गया था बट वो ऑफसाइड हो गया था। कोई नहीं, वो मैच को मैं काउंट नहीं करूँगा क्योंकि बेस्ट playing 11 थी नहीं। तो पिछले चार मैच में तीन जीते हैं और एक हारा है। और स्टैंड आउट परफॉर्मर कौन है? जिरूड और काइलियन एम्बाप्पे। तो ये दोनों प्लेयर पर रखना अपनी खासी नज़र अगर खेलने वाले हो ग्रैंड लीग और साथ ही स्मॉल लीग। अब ज़रा डाल लेते हैं नज़र परफॉर्मेंस पे morocco की, क्योंकि morocco इतनी तगड़ी फॉर्म में चल रहा है, किसी ने सोचा नहीं था कि morocco पोर्टुगल को हराता है क्वार्टर फाइनल में। गोल किसने करा? एन नजीरी ने। स्पेन से खेलता है जीरो जीरो से ड्रॉ और पेनल्टी में हरा देता है। उसके जीत का हकदार था बोनो, जो इनका गोलकीपर है, उसने बहुत तगड़ी गोलकीपिंग करी और france को स्पेन को कर दिया बाहर। कनाडा को हराया दो एक से, उसमें गोल किए थे हकीम जियास ने, इसको मैंने आपको बता दिया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर हमारे लिए, और एन नजीरी ने गोल करा था। और दो जीरो से हराया था बेल्जियम जैसी वर्ल्ड सेकंड नंबर की टीम है बेल्जियम, और उसको दो जीरो से हरा के उसको भी टाटा बाय बाय भेज दिया घर। उसमें गोल किसने किया था? जो इनका कैप्टन है सैस ने और अबू खाल ने। तो ये थे कुछ इनके पिछले मैचेस। इसमें क्या रहा है? चारों के चारों मैच जीते हैं। और मजे की बात देखो, हरा किस किस टीम को है? पोर्टुगल, स्पेन, बेल्जियम। तो जाइंट्स, तीन यूरोपियन जाइंट्स को हराने के बाद morocco पहुंच गया है सेमीफाइनल में, और एक और यूरोपियन जाइंट france खड़ा है उसके सामने। मज़ा आएगा, france का अटैक और morocco का डिफेंस, तगड़ा मजा मैच, मैच में बहुत तगड़ा मज़ा आएगा। अब सबसे अब बात करते हैं हमारे Fantasy Counsel की प्लेयर्स। ये आप प्लेयर्स आपको अपने अलग अलग ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन में करने ट्राई, मतलब ज़्यादा 99% चांस है यही बंदे आपको गोल करके देंगे, तो इनको अपनी टीम में रखो और मस्त ग्रैंड लीग में तगड़ी रैंक पाओ। पहला है वोफल, बहुत अच्छा खेल रहा है, अटैकिंग खेल रहा है, एक गोल भी कर चुका है इस वाले वर्ल्ड कप में, तो इसको अपनी टीम में ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना। सैंतीस मैच खेले हैं सारे इंटरनेशनल अपने करियर में, छः गोल करें, तीन करें असिस्ट। क्लब्स के लिए बात करें टू एट्टी मैचेस खेले हैं, थर्टी नाइन गोल और थर्टी थ्री असिस्ट है।
अगला है अशरफ हकीमी। देखो ये बंदा है डिफेंडर, मैं बता देता हूँ ये की प्लेयर इसलिए है क्योंकि हमें डिफेंस के पॉइंट दे सकता है, ऐसे tackle won, interception won, passes और क्लीन शीट के भी पॉइंट दे सकता है। तो हमें ये कुल मिला के आराम से 40 से 50 पॉइंट बिना गोल असिस्ट के ये बहुत आराम से दे सकता है। तो इसको अपनी टीम में ज़रूर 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 रखना। 59 इसने मैचेस खेले हैं, 8 गोल करें, 8 ही असिस्ट हैं, तो मैं इसके गोल असिस्ट को मानते नहीं, अगर कर देता है तो सोने पर सुहागा है, नहीं करता है तो हमें वैसे भी अच्छे खासे पॉइंट दे देगा। दो सौ इकतालीस में सारे मैच खेले अपने क्लब्स के लिए, 32 गोल करें और 48 असिस्ट। परफेक्ट टीम मैंने अशरफ हकीमी और पीएसजी का प्लेयर है, और एम्बाप्पे के साथ की जो जुगलबंदी होगी मज़ा आएगा देखने में। अब आ गया है हकीम जियाच, <clears throat> ये अटैकिंग मिडफील्डर है, मैं इसका बताता हूँ आपको, और हमें फॉरवर्ड में ये नज़र भी आएगा और ये तगड़ा खेल रहा है, गोल भी कर चुका है इस वाले वर्ल्ड कप में। जो इसका ये 19वां गोल है ये इसी वर्ल्ड कप में आया है और 11 असिस्ट हैं इसके। क्लब्स की बात करें तो फोर थर्टी फोर इसने मैचेस खेले हैं, 125 गोल करें और करें 134 असिस्ट। तो हमें लिए ये इंपॉर्टेंट प्लेयर इसलिए क्योंकि ये अच्छा खेल भी रहा है और यानी गोल कर चुका है, तो इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे गोल करना तो कुछ तो बात है बंदे में। अगला प्लेयर है यूसुफ एन नजीरी, स्टार, 2 गोल कर चुका है इस वर्ल्ड कप में और जो पिछला गोल कराता है इसने पोर्टुगल के खिलाफ, उसी वजह से रोनाल्डो बाय बाय हो गया उसका। तो इसको तो हम टीम में ट्राई कर सकते हैं, ग्रैंड लीग में ट्राई करना, बहुत कम चांसेस है कि इस वाले मैच में ये गोल करेगा, मुझे तो नहीं लगता है इस मैच में गोल करने वाला है। तो इसको अपनी टीम में ग्रैंड लीग में ज़रूर ज़रूर ट्राई करना, स्मॉल लीग में शायद तुम इसे छोड़ भी सकते हो। 216 ऐसे मैच खेलने में सारे क्लब्स के लिए 57 गोल करें, 8 करें असिस्ट। अब आ गया ओलिवियर जिरूड, फ्रांस का हाईएस्ट गोल स्कोरर है, तो सारा दौरमदार इस पे और एम्बापे पे रहने वाला है और 4 गोल कर चुका है इस वाले वर्ल्ड कप में। तो गोल्डन बूट के लिए इसमें भी है, तो चाहेगा एक आध गोल और करके गोल्डन बूट पर अपना दावा मजबूत करे, देखेंगे क्या होगा। 53 इसने गो, गोल करे हैं अपने सारे इंटरनेशनल करियर में, तो फ्रांस का हाईएस्ट गोल स्कोरर है ये। 14 असिस्ट करे हैं, 610 ने मैच करे सारे क्लब्स के, तो काफ़ी एक्सपीरियंस भी है ओलिवियर जिरूड। 240 इसने क्या करे हैं गोल और 90 असिस्ट है। <clears throat> हमारा इंस्टाग्राम जाओ, उसके बारे में पूरी हिस्ट्री लिख रखी है हमने, जल्दी जाओ Fantasy Counsel जाके करो सर्च इंस्टाग्राम और मस्त देखो, उसकी पूरी हिस्ट्री लिख रखी है। हमारी स्टोरी बना के जल्दी देखो यार, मस्त मस्त चीज़ें आती हैं वहाँ, हर हर चीज़ से रिलेटेड। अब आ गया ओडेम बेले, <clears throat> इसको बोलता हूँ मैं ओडेम बेले, इसका मैं ओशो में हटा देता हूँ और हूँ ओडेम बेले। तो ये तगड़ा खेल रहा है, ये इसका हमें क्या फ़ायदा देगा, ये हमें अटैकिंग मिडफील्ड में नजर आएगा, डिफेंसिव डिफेंसिव ड्यूटीज़ भी निभाता हुआ नजर आएगा, तो ये इसका ये फ़ायदा है। ये हमें अगर गोल और असिस्ट ये कर देता तो रहेगा सोने पर सुहागा, नहीं तो हमें ये टैकल वन असिस्ट पासिस करके हमें पॉइंट अच्छे खासे दे सकता है। 33 इसने मैचेस खेले हैं, 4 गोल हैं, 3 असिस्ट हैं, दो सौ उनचास इसने मैच खेले हैं सारे, 59 करें इसने गोल और 68 करें इसने असिस्ट। अब आ गया एंटोनी ग्रीजमैन। ग्रीजमैन खेल बहुत अच्छा रहा है, इसने गोल भी करा था ट्यूनीशिया के खिलाफ, बट वो ऑफसाइड होने की वजह से वो गोल डिसअलाउ हो गया, पर एक खेल अच्छा रहा है काफ़ी। एक असिस्ट भी इसने इस वाले वर्ल्ड कप में दे दिया है। और मज़े की बात है, ये हाईएस्ट सबसे ज़्यादा असिस्ट जो france के लिए अब तक किसी प्लेयर ने करे हैं तो वो ग्रीजमैन है। तो अगर आप एक चीज़ देखो, highest goal scorer France Olivier Giroud, वो भी खेल रहा है, साथ ही ग्रीजमैन हाईएस्ट असिस्ट जिस बंदे ने करे हैं वो भी खेल रहा है। तो काफ़ी ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट मतलब मजबूत टीम बन गई है france की। वैसे मजबूत तो है ही यार, पिछला वर्ल्ड कप डिफेंडिंग चैंपियंस भी तो है। बयालीस गोल करे हैं, चौंतीस करे हैं इसने अब तक असिस्ट, छः सौ अट्ठारह इसने मैचेस खेले हैं, दो सौ चौंतीस गोल करें, नाइन्टी सेवन करें असिस्ट। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है हमारे लिए एंटोनी ग्रीजमैन। इसको तो आप सी बी सी भी ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में। अब आ गया है एम्बापे। भाई जिस फॉर्म में बंदा चल रहा है, अब तुम ये लगा लो पांच गोल, हाईएस्ट गोल स्कोरर इस वाले वर्ल्ड कप का कौन है? एम्बापे। तो इसको तो अपनी टीम में ना रखने की ना सपने भी मत सोचना। अगर हारना है तो निकाल कर रख देना बाहर, क्योंकि ये भाई एक आध गोल ज़रूर मारेगा, क्योंकि बड़ा मैच का प्लेयर है और बड़े मैच में अगर बड़ा प्लेयर नहीं चलता है तो नुकसान france का होगा, बट ऐसा नहीं होने वाला है, ये गोल ज़रूर मारेगा एम्बापे। तिरसठ मैच खेले एम्बापे ने अपने इंटरनेशनल करियर में, इकतीस गोल है और बाईस असिस्ट है। मैं बता रहा हूँ, ये लिख के दे रहा हूँ, एक टाइम आने के बाद हाईएस्ट गोल स्कोरर france का कौन होगा? एम्बापे। हाईएस्ट असिस्ट किसके नाम होंगे? एम्बापे। तीन सौ दो मैच खेले हैं, ट्रिपल टू गोल है और एक सौ एक ट्रिपल वन असिस्ट है। बहुत तगड़ा प्लेयर है, इसको तो अपनी टीम में मैं कप्तान बनाने वाला हूँ, पहले बताता हूँ अपनी स्मॉल लीग की टीम में, ये मैं पहले बता दिया, बाकी प्लेयर बताऊंगा पूरी वीडियो देखो ना। दूसरा क्वेश्चन आ चुका है कि मैच का पहला गोल कौन करेगा? मैं बताऊं, एम्बापे। मेरा आंसर सीधा कालिन एम्बापे। अब आपको जो भी लगेगा अपने अकॉर्डिंग भी देना कि ओलिवियर जिरूड है और आपको लगता है एंटोनी ग्रीजमैन कर देगा या डेम्बेले कर देगा या फिर morocco की तरफ से करेगा तो कौन करेगा, एन नजीरी करेगा, हकीम जियाच करेगा, वोफल करेगा या अशरफ हकीमी आके डिफेंस से आके गोल कर देगा। तो ये सब अपने आप अपने अकॉर्डिंग आंसर लिख देना। मेरा आंसर क्या रहेगा? एम्बापे।
अब आ चुके हैं कैप्टन चॉइस पे, किस किसको आपको बनाना है कैप्टन। सबसे सिंपल है, देखो इसको कैप्टन कर देना अपनी एक ग्रैंड लीग में और इसको वीसी कर देना अपने ग्रैंड लीग में, फिर कर देना रिवर्स, इसको सी कर देना, इसको कर देना वीसी। ये मैंने आपको बता दिया दो कॉम्बिनेशन, तो इनके साथ तो ज़रूर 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 जाना। और एक रिस्की टीम में एन नजीरी को आप कैप्टन कर सकते हो, अगर आउट ऑफ द बॉक्स ये बंदा गोल कर दे तो आप एकदम से सीधा बूम करोगे और मस्त आराम से क्रैक कर दोगे ग्रैंड लीग। बट सिर्फ एक रिस्की टीम में, स्मॉल लीग स्मॉल लीग में मत इसको बना देना कप्तान। और वाइस कप्तान जॉर्ज में आपको कौन रहेगा, इसमें रहेगा ग्रीजमैन, हकीम जियाच और डेम्बेले। अच्छा, हकीमी को भी आप अपना वीसी कर सकते हो। <clears throat> तो हकीम जियाच और ग्रीजमैन को वीसी ज़रूर ज़रूर ट्राई करना। इसके पीछे एक रीज़न है कि हकीम जियाच और ग्रीजमैन को असिस्ट करने का मौका मिल सकता है। अगर morocco की तरफ से गोल होता है तो हकीम जियाच असिस्ट करके हमें पॉइंट दे सकता है, और अगर ज़्यादातर चांस रहेगा फ्रांस गोल करता है तो ग्रीजमैन भी हमें एक असिस्ट से पॉइंट दे सकता है अच्छे खासे। अब आ चुका हूँ मेरी कहाँ पे, अपनी स्मॉल लीग की टीम पे। तो ये रहेगी मेरी स्मॉल लीग की टीम। छू देखो इस टीम को आप ना, स्मॉल लीग की टीम है, मैं बताता हूँ, अगर आपका बजट सपोज वन थाउजेंड है इस मैच के लिए तो सात सौ रुपये लगा देना हेड टू हेड में, और दो सौ रुपये लगा देना अपना थ्री थ्री मेंबर्स में, और डेढ़ सौ लगाना थ्री मेंबर्स में, और डेढ़ सौ रुपये लगा देना अपना ग्रैंड लीग में। तीन चार कॉम्बिनेशन ज्वाइन कर लेना, जो मैंने आपको भी जिस बेसिस पे बताए हैं, जिस नॉजिल पे, नॉजिल बोलते हैं, नॉलेज नहीं बोलते, तो उस बेसिस पर आप बना देना अपना ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन। ये सबसे परफेक्ट रहेगा आपके लिए। इन्वेस्टमेंट प्लान भी मैंने आपको इस वीडियो में दे दिया। अब बताता हूँ मैंने कौन कौन से प्लेयर कहाँ कहाँ से उठाया। फॉरवर्ड मैंने लिया ओलिवियर जिरूड और काइलियन एम्बाप्पे, और यही मेरे सीवीसी भी हैं, ये मैं क्लियर बताता हूँ आपको। मिडफील्ड में मैंने लिया है ग्रीजमैन, रैबियट और टचे मनी, क्योंकि पिछले मैच में गोल करा तो एक कॉन्फिडेंस के साथ उतरने वाला बंदा, तो इसको भी मैंने टीम में लिया है। हर्नांडिस और ओपामेकानो मैंने लिया है डिफेंस में। हकीमी, जियाच और ओनाही, ये तीनों मैंने लिया है morocco से, और गोलची बनाया मैंने बुनो को। इसका रीज़न है क्योंकि एम्बाप्पे और जिरूड और ग्रीजमैन और टचेमनी, ये चारों के चारों और ओडेम्बेले साथ में, ये इसको पूरे मैच में बिजी रखने वाले हैं, तो ज़्यादा चांसेस है कि इसको गोल रोकने के चांसेस इसको ज़्यादा मिलेंगे एज़ कंपेयर टू ह्यूगो लोरिस। तो मैंने इसको अपनी टीम में इसलिए लिया है, मैं रीज़न बता देता हूँ। और ये बंदा फॉर्म में भी है, मैं बात करूँ सीधी हिसाब से ये गोल रोक रहा है, तो इस वजह से भी एक रीज़न है। अगर मैं हटा दूँ ये सब कुछ तो अभी मैं इसको ही लेता, क्योंकि जिस हिसाब से बंदे ने गोलें रोकी है, बेस्ट गोलकीपर है। और मैं बात कर लूँ तो गोल्डन ग्लव्स का भी दावेदार बन जाता है। तो ये है मेरी स्मॉल लीग की टीम का। इसमें एक आध चेंजेस हमें देखने को मिलता है। सपोज करो किसी की चोट लग जाए या फिर मैनेजर को किसी अलग रणनीति के साथ उतरना हो तो हमें एक आध चेंजेस देखने को मिलता है। वो आपको कहाँ पता लगेगा? वो पता लगेगा हमारे telegram channel पे, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, मस्त जाके ज्वाइन करो और मज़े लो। मिलते हैं अगली वीडियो में।